Good morning class LKG. Subject है बच्चों आपका Rhymes सिंग ए सॉन्ग। तो आज है बच्चों आपका हिंदी Rhymes का टर्न। तो आज हम हिंदी Rhymes आपको पढ़ाएंगे। तो इसमें आपकी आज लास्ट जो है आपका जो हिंदी Rhymes वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। तो आज इसमें हम हिंदी Rhymes पढ़ेंगे, ठीक है ना। सीखो, पेज नंबर आपका थर्टी टू। तो इसको ओपन कर सबसे लास्ट पेज है आपका थर्टी टू। तो सबने पेज ओपन कर लिया होगा। तो इसमें है कविता का नाम क्या है, सीखो, ठीक है। तो पहले मैं आपको एक लाइन करके इसको बताती हूँ बच्चों। इसमें सबसे पहले आप देख रहे होंगे सूरज बना है, नदी बनी है, पेड़ पौधे बने हैं, फल बने हैं उनमें, पहाड़ बने हैं, ठीक है ना, बच्चा बना है, चिड़िया है यहाँ पे। तो इसी इन्हीं सब के बारे में आज हम आपको बताएंगे बच्चों। तो ध्यान से इस कविता को सुनिएगा। तो सबसे पहले क्या कह रहे हैं इसमें, फूलों से तुम हंसना सीखो, कलियों से मुस्काना, नदियों से तुम बहना सीखो, पर्वत से अड़ जाना, पेड़ों से तुम सीखो बच्चों, फल पाकर झुक जाना, सूरज से तुम सीखो बच्चों, तप में तम को दूर भगाना। क्या कह रहे हैं इसमें, फूलों से तुम हंसना सीखो। क्या कह रहे हैं बच्चों कि फूलों से क्या करना चाहिए हमको, हंसना सीखना चाहिए। <coughs> जैसे फूल क्या करते रहते हैं, हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। कलियों से मुस्काना, ठीक है। नदियों से तुम बहना सीखो, जैसे नदी कल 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 करके बहती रहती है, इसी तरीके हमको भी अपने जीवन को बनाना चाहिए। पर्वत से अड़ जाना, पर्वत देखो एक ही जगह पे अड़ा रहता है। पेड़ों से तुम सीखो बच्चों, फल पाकर झुक जाना। पेड़ में देखो कितने फल लगते हैं, है ना। तो वो क्या है, उससे हमको क्या सीखना चाहिए, पेड़ों से तुम सीखो बच्चों, फल पाकर झुक जाना, ठीक है ना। सूरज से तुम सीखो बच्चों, अब सूरज देखो यहाँ पे, सूरज से क्या है, तम को दूर भगाना। कितनी गर्मी में भी वो कितना खुश रहता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हमको इनसे सीखनी है। तो आज की पोएम है आपकी सीखो। तो एक बार इसको फिर से रिपीट कर लेते हैं। फूलों से तुम हंसना सीखो, कलियों से मुस्काना, नदियों से तुम बहना सीखो, पर्वत से अड़ जाना, पेड़ों से तुम सीखो बच्चों, फल पाकर झुक जाना, सूरज से तुम सीखो बच्चों, तम को दूर भगाना। तो ये थी बच्चों आज की आपकी पोयम।